तो दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है DamuKiRasoi में। तो आज हम बनाएंगे angoor, kaju और kakdi के साथ एक यूनिक सब्जी जिसका नाम है angoor kaju kakdi करी। दोस्तों ये राजस्थान में बहुत बनती है, shahi sabzi है, क्योंकि इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स जो हैं वो shahi अंदाज वाले जाते हैं। जैसे ये गरम मसाला है, उसमें तेज पत्ता, ज़ीरा, लौंग, इलायची, इसी तरह से ये हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर, फिर गरम मसाला, धनिया, हल्दी, और इन सारे मसालों के साथ हम ये लेंगे नारियल का पाउडर है, जिसे आप नारियल का बुरादा भी कह सकते हैं, और ये है मावा, और फिर है दही। तो दही में सारे मसाले मिलेंगे और उसके बाद उसकी ग्रेवी तैयार होगी। पूरी ग्रेवी दही में रहेगी। और ये है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी जो है बहुत अच्छा फ्लेवर देती है इसको। और ये है ढेर सारा शुद्ध देसी घी, इसके कारण इस सब्जी का नाम shahi है। और नमक आपके स्वाद अनुसार। तो सबसे पहले हम दही जिसको फेंट लिया गया है उसमें सारे मसाले मिला देंगे, सूखे मसाले। उन मसालों को हमें मिलाना है और उसमें हम नारियल का बुरादा भी डाल देंगे और इसे हमें मिक्स करके अच्छे से फेंट के उसको रख देना है हमें। तो ये हम अच्छे से इसको फेंट के कम से कम हम इसे 10-12 मिनट तक रख देंगे साइड में, और उसके बाद हम इसमें कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी डालने के बाद फिर हम इसको एक बार फेंटेंगे और फिर 5 से 10 मिनट के लिए रख देंगे। और इस तरह से हमारी मेन जो ग्रेवी है वो इससे रेडी होगी। तो अब हम चालू किया हमारा गैस और हम प्रक्रिया शुरू करते हैं। ये है देसी घी जिसको हम पूरा का पूरा उड़ेल देंगे। इसमें कोई कंजूसी नहीं बरतनी है क्योंकि ये shahi sabzi है, राइट। तो अब देखिए घी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम खड़े गरम मसाले डाल देंगे। तेजपत्ता, जावित्री, लौंग, इलायची, सारे जो खड़े मसाले हैं वो हम डाल देंगे।
तो अब मसाले हमारे जब गर्म होंगे उनका थोड़ा इंतज़ार करेंगे, कम से कम 2 मिनट तक इनको चलाएंगे ताकि पूरा फ्लेवर जो है वो घी में आ जाए। इसका फ्लेवर आना बड़ा ज़रूरी है। ये फ्लेवर जब घी में आएगा तभी ये सब्ज़ी shahi sabzi कहलाएगी। तो हमने इसको थोड़ी देर चलाया और अब इसके बाद हमने जो मसाला तैयार किया था दही में वो उसको पूरा उड़ेल देंगे हम। बस ये अब यहाँ से हमारी जो बेसिक चीज़ है वो शुरू होती है। हमें इस दही को चलाना है। दही में सारे मसाले ऑलरेडी मैरिनेट हो चुके हैं, घुट चुके हैं अच्छे से। तो आप देखा कि जैसे ही हमने दही डाला और इसको फेंटा तो फैट जो है अलग हो गया, पूरा घी अलग हो गया। मसाले अच्छी तरह से भुन रहे हैं। इसको तेज़ आंच पे नहीं करना हमें, मीडियम आंच, और जल ना जाए इसके लिए हमें थोड़ा सा पानी डाल के रखना है, क्योंकि उसमें नारियल का बुरादा भी है और दही भी है, तो जलने का थोड़ा डर रहता है। इसे हम तकरीबन 5 मिनट तक चलाएंगे, अच्छे से भुनेंगे। और अच्छे से भुनने के बाद ये जब हम देखते हैं कि तेल साइड में हो गया है, घी साइड में हो गया है, तो हम इसमें अपने kaju डालेंगे जो कि भीगे हुए थे। kaju को हमने भिगो के रखा और उसके बाद हम इसमें kakdi जो है इस चंक में हमने काट ली और वो डाल देंगे। ये kakdi जो राजस्थान वाली kakdi है, इसे हम तरकाकड़ी कहते हैं, वो आप डाल देंगे। खीरा नहीं यूज़ किया हमने। और अब हम इसे ढक देंगे कम से कम 5 से 7 मिनट तक। 5 से 7 मिनट तक हम इसका इंतज़ार करेंगे पकने का, क्योंकि kakdi है और साथ में दही है तो थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा, लेकिन हमें इसे पकाना इसी में है। कोई लोग इसे उबाल देते हैं पहले, नहीं, उससे पूरी kakdi गल जाएगी। आपको इसी में चलाना है। और अगर kakdi को जल्दी से आपको कुक करना है तो उसमें नमक भी डाल देंगे हम। नमक से kakdi थोड़ी जल्दी कुक हो जाएगी। और नमक डालने के बाद अब हमने 2-3 मिनट के इंतज़ार के बाद इसमें ग्रेवी बनाने के लिए कम से कम 100 से 150 से 200 ml पानी डाल दिया और ढक देंगे। अब हम इंतज़ार कर रहे हैं, हमारी धानी भी इंतज़ार कर रही हैं, आप देख सकते हैं। धानी आज अपनी एक्सपर्टीज़ इसमें अगर धानी नहीं देगी तो ये Damu Ki Rasoi अधूरी है। तो धानी मैडम अपनी एक्सपर्टीज़ इसमें दे रही है और हमें एडवाइस भी दे रही है बैकग्राउंड में। बोला अच्छी है, पक गई है, हाँ हाँ पक गई है, अरे हाँ पक गई। और फिर वापस इसे ढक दिया। अब हम ढकने के बाद फिर से 5 से 7 मिनट तक इंतज़ार करेंगे।
5 से 7 मिनट के इंतज़ार के बाद हम देख लेंगे कि हमारी kakdi पकी के नहीं। kakdi को पकने के लिए हम एक चम्मच से इसको देखेंगे, उसको तोड़ के देखेंगे। अगर ये टूट जाए, ये जो कि 2 टुकड़े हो गए इसके मतलब, तो अब हम इसमें angoor डाल देंगे। ये हमने लगभग पाव किलो angoor है, पाव किलो ही kakdi है, उतना ही दोनों लिया है। और 100 ग्राम इसमें हमने 100 से 150 ग्राम दही लिया था। तो अब 2 मिनट और पकाना हमें, हमें angoor को ज़्यादा नहीं पकाना है। तो आप देखा घी पूरा अलग हो गया। अब हम इसमें मावा डालेंगे। तो ये 100 ग्राम मावा है, फीका मावा जिसे आप खोया कहते हैं। मावा डाल के इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे पूरी सब्ज़ी में इसको अच्छे से मिक्स करना है। हमें थोड़ी देर और चलाना है, आंच धीमी रखनी है, आंच को हमें तेज़ नहीं करना है, बिल्कुल बिल्कुल स्लो मोशन में आप इसको बनाइए। और अब हमारी सब्ज़ी लगभग तैयार है, बस 1 से 2 मिनट का इंतज़ार। तो ये हो गई हमारी kakdi, kaju और angoor की shahi sabzi तैयार हो गई है। होली के मौके पे आप इसे बनाइए, मेहमानों को खिलाइए, बहुत अच्छी लगेगी, राइट।